गायब का क्या मतलब? घर पर नहीं है वो।
अरे अम्मा, इसलिए तो हमसे पूछने आया था वो, फिर हम बता दिए उसको वो जिधर भी गया था।
तुमको मालूम है वो किधर गया है?
हाँ ना अम्मा, हम अपनी आंखों से देखा हूं, तुम भी हम पे इल्जाम लगाता रहता ना, ये देखो।
हमको नहीं लगता कि उसका कोई कसूर है, ये जरूर कोई साजिश है।
अरे दिल तो हमारा भी नहीं मानता, लेकिन
तो लेकिन क्या?
अरे तुम कभी क्यों नहीं गए स्टॉप पर जब नौशीन का जाने का वक्त होता है? ये सारा टाइम का इत्तेफाक फैसल के वक्त ही क्यों होता है?
हमने खुद उसका वीडियो देखा है, वो लड़की पीछे उसके बैठ रहा है, बात कर रहा है, तो इसमें साजिश का तो कोई बात नहीं है ना किसी का, उसका मर्जी है उसमें।
फिर भी हमारा दिल नहीं मानता है।
तो तुमको भी ऐसा लगता है ये सब हमने किया है?
नहीं, लेकिन नादिर ने दादा को खुद वो वीडियो दिखाया है उसमें।
अरे वो सब झूठ है, फरेब है, साजिश है हमारे खिलाफ।
हाँ, लेकिन साजिश में भी वीडियो तभी बन सकती है जब नौशीन तेरे साथ जाएगी।
अरे खैरियत नहीं है, वो लड़की है ना नौशीन, वो अभी तक घर नहीं पहुंचा है आज। अब इतना बड़ा लड़की गुम तो हो नहीं सकता, समझदार है, पढ़ा लिखा है, जिधर भी गया होगा ना अपनी मर्जी से गया होगा।
तो इसका मतलब है कि लड़का वड़का से कोई चक्कर है, कोई टिकाना है उसका।
अरे अभी कैसे पता चलेगा किसका साजिश है?
हम तो कहते हैं नादिर के पास चलते हैं, उससे पहले वीडियो निकलवाता है।
हाँ ये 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 ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है। अरे जाकर दिखाओ उसको, उसको बोलो खुदा के लिए बताए हमारा बहन किधर है, ये लो, उसको बोलो जाके।
दादा आपने हम पे शक किया, आपको अपना तरबियत पे यकीन नहीं है?
औरत का मामला है, इसमें बड़ा बड़ा चूक जाता है, सारा तालीम, सारा तरबियत धरा का धरा रह जाता है। शैतान जज्बात पे हमला करता है और जज्बात दिमाग पे हमला करता है।
शाहिद प्लीज़ आप सबको बुलाने से गुरेज करें। अगर भाईजान को पता चल गया ना, मुझे वो यहाँ से ज़बरदस्ती ले जाएंगे।
अरे पर ये तो हमारा दोस्त फैसल है, और फैसल ये शानजे है, नौशीन का दोस्त।
अरे तुम, तुम्हारा मतलब है इसने तुमको खबर किया है?
नहीं, पर इनको पहले दिन से खबर था कि नौशीन का एक्सीडेंट हो गया, वही नौशीन के साथ था। ये इनका भाई आया था ना हमारे घर पर, वो दाढ़ी वाला, वो इनका भाई है।
भाई? इसका मतलब तुम घर से भागा हुआ है?
हाँ ना, कुछ ऐसे ही समझो।
अरे तुम इसका भाई को इत्तला दो कि उसका बहन यहाँ बैठा है, क्या हो गया तुम्हें?
नहीं नहीं, ऐसा मत करिएगा प्लीज़।
अरे ऐसा कैसे? अरे बीबी तुम्हारा भाई हमारे घर पुलिस लेके आया था, अब सुबह आएंगे तो उसको पता लगेगा कि तुम हमारे साथ है, तो वो हमारे घर दोबारा पुलिस लेके आएगा और केस कर देंगे हम पर कि हमने तुमको अगवा किया है। हाँ?
आप आप प्लीज़ बात समझने की कोशिश करें, ऐसा मत करें। शाहिद शाहिद तो मेरी सारी सिचुएशन जानते हैं। अगर भाईजान को खबर हो गई ना, मुझे मुझे ज़बरदस्ती ले जाएंगे वो यहाँ से।
अरे वो आपका भाई है मैडम।
तो मैं नौशीन की दोस्त हूँ।
अरे चुप कर, फालतू का बहस करे जा रहा है। अब फिक्र ना करो, उसको गुस्सा है अभी तो शायद ऐसा बोल रहा है वो।
देखें, नौशीन को एक दफ़ा होश आ जाए, मैं उससे अपने कार्ड पासपोर्ट ले लूँ, मैं यहाँ से चली जाऊँगी। लेकिन जब तक जब तक प्लीज़ कोऑपरेट करें, किसी को कुछ मत बताएं, मेरा साथ दें।
क्या है आपका कार्ड और पासपोर्ट?
नौशीन के पास है।
अरे अपना पास क्यों नहीं रखता है?
वो मैंने भाई के डर की वजह से कार्ड्स और पासपोर्ट सब नौशीन को रखवा दिए थे कि भाई ना देख लें, वरना वो मुझे निकलने नहीं देते।
अरे शाहिद अगर ये सब नौशीन का पास है तो घर जाके देखो को इनका डॉक्यूमेंट इनको दो। अरे तुम नौशीन का फिक्र मत करो, हम लोग हैं यहाँ पर। आप जाओ शाहिद, क्या हो गया तुमको, उठो जाओ, जल्दी वापस आना।
अरे साहब किसको ढूंढ रहा है?
यहाँ शाहिद साहब रहते थे।
हाँ रहता तो यही है, बल्कि आजकल उसका बहन गायब है। अरे अब तो समझो मिल गए।
क्या मतलब?
अरे मिल गया का मतलब क्या मुश्किल होता है?
मेरा मतलब है क्या वाकई मिल गया?
अरे उसका दोस्त तो हमको यही बोल के गया, लेकिन तू कौन है, क्यों ढूंढ रहे उसको?
उसकी बहन और मेरी बहन दोनों दोस्त हैं और वो दोनों एक साथ गायब हैं। शानजे के फ़ोन से आखिरी कॉल भी नौशीन को हुई और उसके बाद से उसकी लोकेशन का पता नहीं चल रहा। मैं तो समझा शायद ये लोग मुझे तरखाने के लिए ये बात कर रहे हैं, लेकिन आप बता रहे हैं कि दोनों गायब हो गए।
गायब हुआ ये पक्का रिपोर्ट है, शायद मर गया है।
कौन? नौशीन?
अरे हम तेरी बहन को थोड़ा ही जानता है।
आपको कैसे पता कि वो मर गई है?
अरे हमने भी सुना है, अब ये नहीं पूछना कि किससे सुना है।
चलें, बहुत बहुत शुक्रिया।
अरे लियारी में जो होता है सब पता हमको। अरे वाजा बहुत कुछ तो हमसे पूछ के होता है।
इसका मतलब है कि आपके साथ एक कप चाय तो बनती है।
अरे क्यों नहीं, तुम मेहमान है हमारा, आओ ना तुमको चाय पिलाता।
चलें।
आ जाओ।
आप मुझे बहुत अच्छे इंसान लगे नादिर भाई, और गैरतमंद भी।
अरे हम बलोच है, गैरतमंद कैसे नहीं होएगा?
हाँ, मैं समझ सकता हूँ नादिर भाई, आप एक गैरतमंद और बाइज़्ज़त इंसान हैं। आप आप मेरी कंडीशन का अंदाज़ा करें ना, मेरी जवान बहन घर से गायब है, लोग मुझसे तरह तरह के सवाल पूछ रहे हैं, मैं क्या जवाब दूँगा? पुलिस, थाना, उसकी फ़ोन की लोकेशन, उसके दोस्तों का एड्रेस, हर जगह पता कर लिया मैंने।
अरे वो कहीं मरखब तो नहीं गए हैं?
नहीं, मुझे नहीं लगता। मुझे लगता है कि वो दोनों जिंदा हैं। नौशीन और वो दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं। अब मेरे पास शानज़े के पास पहुंचने का सिर्फ एक ही ज़रिया है और वो है नौशीन।
अरे नौशीन तो घर आ जाएगा ना। आप मेरा मतलब है कि फैसल जैसा बोल रहे हैं वैसे ही होगा तो वो ठीक होके घर ही आएगा ना, हम बता देगा आपको।
कहीं उस वक्त तक बहुत देर हो जाएगी, कहीं शानज़े लंदन न चली जाए।
हाँ अरे फिर आप ऐसा करो ना, आप अस्पताल पता करो।
अस्पताल कौन से?
ये हम आपको पता करके बताएंगे, लेकिन अगर हम आपका काम करेंगे तो तुम हमारा क्या काम करेंगे?
जो आप बोले।
ठीक, हम बताएंगे तुमको, पहले तुम्हारा काम हो जाए फिर हम तुमको बताएंगे।
बड़ी मेहरबानी है, मैं बहुत शुक्रगुजार रहूँगा आपका कि आप इतनी जल्दी मेरा ये काम करें।
चाय पिएगा? अरे चाय लाओ रे।
अरे अगर तुम्हारा भाई को पता लग गया तो?
तो क्या आपने मुझे किडनैप किया है या मैं कोई छोटी सी बच्ची हूँ जो आप पे केस हो जाएगा?
अरे मैडम आप नहीं समझ रहे, हम मेहनत करने वाला गरीब लोग है, आप समझ नहीं रहे इस बात को।
अरे वो फैसल बता रहा था कि अल्लाह का शुक्र है तुम लोग का बहन मिल गए।
हाँ मिल गया है।
अरे कुछ हुआ तो नहीं, सब ठीक है ना? अरे हम भी बहुत परेशान हो गए थे फजूल खबर सुन के।
हाँ वो ठीक है, एक्सीडेंट हो गया था।
ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपकी बहन मिल गई है। यहाँ तक आ गया हूँ तो मैं उसे देख कर ही जाऊंगा।
हाँ आप आ, आ जाओ आ जाओ।
शानजे जल्दी करो, तुम्हारा भाई आ गया बाहर। आओ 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 जल्दी आओ।
क्या?
हाँ। अरे आप अच्छा खासा समझदार औरत है, पढ़ लिख रहा है, उसके बावजूद आप ये हरकत की है। सारा अपना कीमती सामान इसके पास रखवा दिया, जाके किसी लाकर माकर में रखवाते ना, इसके पास क्यों रखवा दिया? आप जानता है हम हम मुसीबत में फंस गए हैं।
आप जब से आए ना मुझे ही कोसे जा रहे हैं।
अरे नहीं, हम आपको एहसास दिला रहा हूँ।
आप फिक्र नहीं करें, मुझे एहसास है नौशीन का भी और अपनी गलती का भी। अगर मैं चाहती ना तो यहाँ से नौशीन को छोड़ के जा सकती थी, और भी सहेलियाँ हैं मेरी। आप तो चार दिन बाद आए ना।
अरे अगर तुम्हारा भाई को पता लग गया तो?
तो क्या आपने मुझे किडनैप किया है या मैं कोई छोटी सी बच्ची हूँ जो आप पे केस हो जाएगा?
अरे मैडम आप नहीं समझ रहे, हम मेहनत करने वाला गरीब लोग है, आप समझ नहीं रहे इस बात को। हमने लियारी के लिए बड़ा बड़ा ख्वाब देखा है, उस ख्वाब के लिए हमको मेहनत करना पड़ेगा और ज्यादा।
आप बेफिक्र रहें, मेरी वजह से ना आपकी नींद उड़ेगी ना आपके ख्वाबों में खलल आएगा। बस एक दफ़ा नौशीन ठीक हो जाए, होश आ जाए इसे। बस मैं नौशीन से मिलके जाना चाहती हूँ, जल्दी से ये ठीक हो जाए।
अरे शाहिद भाई, अरे हमारा बात सुनो ना यार, हमारा साथ भी थोड़ा आल वाल करो। अरे हम भी तुम लोग का मल्लादार है कोई, हमको भी तुम्हारे साथ हमदर्दी है।
हाँ हमको मालूम है कितना हमदर्दी है तुमको हमारे साथ।
अरे वो फैसल बता रहा था कि अल्लाह का शुक्र है तुम लोग का बहन मिल गए।
हाँ, मिल गया है।
अरे कुछ हुआ तो नहीं, सब ठीक है ना? अरे हम भी बहुत परेशान हो गए था ये फजूल खबर सुन के।
हाँ वो ठीक है, एक्सीडेंट हो गया था।
अरे शाहिद भाई हमारा बात तो सुनो ना। अरे ये तो बताओ है कहाँ? अम्मा बहुत परेशान था, हमको बोल रहा था कि नौशीन का पता करो। हम बोला शायद तो हमको अपना दुश्मन समझता है, पर हम तुम लोग का सबसे ज्यादा खैर का है।
कॉलेज के पास हॉस्पिटल में है वो। जब काला को लाओ तो हमको फोन कर लेना।
हाँ ठीक है ठीक, हम कॉल करेगा तुम।
चलता है, ठीक है, हम चलता है।
अरे हम कब से तुमको फोन लगा रहा है, अरे तुम फोन ही नहीं उठा रहा हमारा। हाँ साहब, हमने तुम लोग का काम आज ही कर दिया है। हाँ अब सीधा हॉस्पिटल चला जा, साहब तुम्हारा सामने ही होएगा।
Thank you Nadir भाई, अब तो बहुत काम के बंदे निकले।
हाँ अब तुम हम लोग का भी काम ऐसे ही कर देना।
एनी टाइम, बस आप हुक्म कीजिएगा।
हाँ फोन रखता अब। ओके। अम्मा मैं नादिर।
बोले इसको ए, कुछ मिला?
अरे कुछ नहीं मिला। तुम बताओ डॉक्टर ने क्या बोला है, कब होश आएगा उसको?
अरे डॉक्टर कहता है दुआ करो। अरे तुम फिक्र नहीं करो, अल्लाह ने अभी तक सब ठीक रखा है ना, वो आगे भी सारे मामला ठीक ही रखेगा।
अरे पर शानजे का कोई भी चीज घर पर मिला ही नहीं।
अरे वो हो सकता है कि एक्सीडेंट वाला दिन रिक्शे मिक्शे में गिर गया और कुछ गुम गया वहीं पर ही। हाँ शायद सद्दाम आ गया है, हम अंदर जा रहे हैं, तुम संभालो इसको, हम हम शानजे को देखते हैं। हाँ
आप यहाँ?
हाँ लेकिन आप यहाँ क्या कर रहे हैं?
मैं तो इस ख्याल से चलाया था कि कहीं कोई हादसा ना पेश आया हो।
हाँ, हमारा बहन के साथ भी यही हुआ है, इधर ही तो है वो हॉस्पिटल में।
ये तो बहुत अच्छी बात है कि आपकी बहन मिल गई है। यहाँ तक आ गया हूँ तो मैं उसे देख कर ही जाऊँगा।
हाँ आप आ, आ जाओ आ जाओ।
शानजे जल्दी करो, तुम्हारा भाई आ गया बाहर। आओ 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 जल्दी आओ।
क्या?
हाँ चलो।
क्या होश नहीं आया अब तक?
नहीं अभी तो कोमा में है।
So sad. अल्लाह करे शान से खैरियत से हो।
हाँ आमीन।
मैं अगर आप लोगों के किसी काम आ सकूँ, कोई भी हुक्म है काम हो, आप किसी वक्त भी मुझे फ़ोन कर सकते
जी ज़रूर।
हैं। मेरा ख्याल है कि मुझे चलना चाहिए। नौशीन अगर होश में आए तो प्लीज़ मुझे इत्तला कीजिएगा। मेरी बहन की दोस्त है, मैं चाहूँगा कि इनके होश में आने के बाद मिलूँ।
ठीक।
बड़ी मेहरबानी।
हम फैसल को बता के आता हूँ।
अरे यहाँ तक तो वो जैसे भी पहुंचा, लेकिन फिलहाल तो आपको कहीं और जाने का सोचना चाहिए।
मैं मैं कहाँ जाऊंगी? नहीं, कहीं पे भी जाऊंगी ना तो भाईजान को पता चल जाएगा। अब यही जगह मेरे लिए सेफ है।
क्या देख रहे तुम?
हाँ, मैं बस ये देख रही थी कि छोटे इलाकों में भी बड़े लोग पैदा होते हैं। दरअसल हकीकत तो यही है कि अक्सर छोटे इलाकों में बड़े लोग पैदा होते हैं।
ये दुनिया पैसे का है, इसीलिए पैसा कमाओ पैसा।
अरे इतना पढ़ लिख के ये बात तुम्हारा समझ में नहीं आया कि सारा दुनिया पैसे के पीछे भागता है और तुम यारों के पीछे।
अब्बा अगर हम मुंह फेर गया तो फिर अच्छा दोस्त तो ना हुआ ना।
क्या हुआ? उनको कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ?
अरे हमको भी इसी बात का हैरत है।
मैंने तो अपना फोन भी फेंक दिया था कि मेरी लोकेशन ट्रेस ना हो, फिर कैसे पता चला उनको?
अरे यहाँ तक तो वो जैसे भी पहुंचा, लेकिन फिलहाल तो आपको कहीं और जाने का सोचना चाहिए।
मैं मैं कहाँ जाऊंगी? नहीं, कहीं पे भी जाऊंगी ना तो भाईजान को पता चल जाएगा। अब यही जगह मेरे लिए सेफ है।
अरे ये जगह आप सेफ नहीं रही, बात समझने की कोशिश करो।
अगर मैं मैं अब कहाँ जाऊंगी?
अब ये फैसला भी आपने ही करना है। आप अमीर लोग हैं, बड़ा लोग हैं आप लोग। आपका ऐसा दोस्त यार होता है ना, उसके घर चला जाओ, क्या हो गया?
नहीं, हमारे अक्सर म्यूचुअल फ्रेंड्स थे या फैमिली फ्रेंड। एक कॉलेज में नौशीन ही तो थी मेरी दोस्त। मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं?
वो चला गया है।
वो वापस तो नहीं आएंगे ना दोबारा?
आप इतना जल्दी थोड़ी आएंगे क्या?
हाँ, अल्लाह करे, अल्लाह करे।
दिलावर, तुम इनको लेके जाओ घर, हम यही हैं शाहिद के साथ।
अच्छा तुम शाहिद का ख्याल रखना, वो बहुत परेशान है।
अरे तुम फिक्र मत करो, हम इधर ही है, कोई टेंशन लेने वाला बात नहीं है, जाओ।
ये हमारा कमरा है। तुम इतना परेशान क्यों?
सबका बिहेवियर देखकर मुझे एक अजीब सी घुटन महसूस हो रही है। और आपकी बेटी, कितनी नफरत थी उसकी नज़र में मेरे लिए।
मेरी बात सुनो, तुम इधर आओ, बैठो। देखो, वो तुम्हें नहीं जानती, उसके दिमाग में स्केच एक सौतेली माँ का है और बाकी लोग भी ऐसे ही सोच रहे हैं। तुम्हें एडजस्ट होने में कुछ वक्त लगेगा और वो वक्त तुमने देना है।
मैंने तो शादी की है, मैं तो पूरी ज़िंदगी दूंगी, लेकिन
तुम पहले कभी किसी से मिलती हो तो अजनबी होते हैं और थोड़ा सा वक्त लगता है एडजस्ट होने में, और यहाँ तो मामला ही डिफरेंट है। देखो, तुमने किसी के रवैये का खुद पे असर नहीं लेना है, फिर देखना तुम्हारा पॉजिटिव बिहेवियर कैसा बदलता है सबको, फिर देखना तुम।
और अगर ना बदला तो?
मुझ पे भरोसा नहीं है? मुझ पे भरोसा रखो।
मैं चेंज कर लेती हूँ।
ओके ठीक है।
ये हमारा छोटा सा घर है, हम बड़ा बड़ा ख्वाब देखता है।
इंशाल्लाह पूरे तो होंगे ना?
नहीं अभी तो नहीं होया। कह रही है नौशीन का कमरा है। वैसे तो पूरा घर ही तुम्हारा है, लेकिन जहाँ चाहो रहो, हम कहीं लाख वाख नहीं लगाता, तुम पूरा घर देख सकता है और शायद तुमको तुम्हारा अपना सामान भी मिल जाए। क्या देख रहे तुम?
हाँ, मैं बस ये देख रही थी कि छोटे इलाकों में भी बड़े लोग पैदा होते हैं। दरअसल हकीकत तो यही है कि अक्सर छोटे इलाकों में बड़े लोग पैदा होते हैं। बड़े लोग होते ही वो हैं जो हालात से मुकाबला करते हैं, लड़ के अपना मकाम बना देते हैं।
सही बोला। अच्छा हम चलता हूँ, घर में खाने पीने का सारा सामान मौजूद है, तुम्हारा दिल करे तो बना लेना। और हम दरवाज़ा बाहर से लाक कर देगा, तुम गेट के पास मत जाना, वरना किसी को शक ना हो जाए कि अंदर कोई है।
और अगर हमारा ज़रूरत पड़े तो अंदर टेबल पे एक फ़ोन रखा हुआ है, हमको कॉल कर लेना, ठीक है?
बात सुने, आप बिल्कुल नौशीन जैसे हैं।
ज़ाहिर है हमारा बहन है, और कैसा होगा। चलो हम चलता है अभी,
ठीक है।
ख्याल रखना अपना।
अब क्या तुम्हारा लाडला दो महीने अस्पताल पड़ा रहेगा? उसको समझाओ, उसका दिमाग में बात ही नहीं समझ में आता है।
हम उसको बहुत समझाया, कह रहा हमारा दोस्त है, हमारी यारी है, हम उसको अकेला कैसे छोड़ दे।
माँ बाप को छोड़ सकता है, यार को नहीं छोड़ेगा।
पता नहीं क्या तावीज़ घोल कर पिला दिया उसको।
वो तो शुक्र करो वक्त से पहले हमने इरादा बदल दिया, नहीं तो शादी पक्का हो गया था ना, तो हम इसका सूरत को भी तरस जाना था।
आने दो, अभी दो टुक उससे बात करता है हम।
हम्म लो आ गया, करो बात।
शुक्र है तुम्हें घर का रास्ता तो नजर आया।
अम्मा शुक्र तो इस बात का है कि शाहिद का बहन मिल गया।
ज्यादा हमदर्दी करने की जरूरत नहीं है। सुबह अपने बाप के साथ काम पे जावे।
अम्मा चला जाएगा काम पे भी।
चला जाएगा? क्या मतलब है? घर की परवाह नहीं है तुझे? दोस्ती यारी भी पैसे से चलती है। चार दिन तू अपने दोस्त के घर जाए और पांचवें दिन तू रोटी मांगेगा ना तो तुझको घर भेज देगा वो वापस। ये दुनिया पैसे का है, इसीलिए पैसा कमाओ पैसा।
अरे इतना पढ़ लिख के ये बात तुम्हारा समझ में नहीं आया कि सारा दुनिया पैसे के पीछे भागता है और तुम यारों के पीछे। अरे बुरे वक्त में ये सारा यार साथ छोड़ जाता है।
अब्बा अगर हम मुंह फेर गया तो फिर अच्छा दोस्त तो ना हुआ ना।
इतना अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं है। चार पैसा कमा, शादी वादी कर, शादी कर, अपनी अच्छी ज़िंदगी गुजार। तेरे यार अच्छी ज़िंदगी नहीं देंगे तुझको, टेंशन देंगे तुझको, तुझको इस्तेमाल करेंगे और जब तेरा टाइम आएगा मुंह फेर लेगा।
अरे अम्मा हम इसलिए उसके साथ अच्छा थोड़ी कर रहा हूँ कि हमारा बुरा वक्त पड़ने पे वो भी हमारा साथ देवे। अम्मा इंसान इंसान के ही काम आता है बुरे वक्त में। अम्मा कुछ चीजें ताल्लुक में फर्ज होती हैं, हम तो सिर्फ अपना फर्ज निभा रहा हूँ।
तुझ पे सारे फर्ज यार दोस्त के हैं, माँ बाप का कोई हक नहीं है।
अरे अम्मा ऐसा मत बोलो, तुम पे हमारा पूरी जिंदगी कुर्बान।
तुम्हारी जिंदगी के हमको कुर्बानी नहीं चाहिए।
अम्मा कुछ दिन और सब्र कर लो, जब शाहिद काम पे जाएगा मैं उसके साथ चला जाऊंगा, जैसे पहले गया था तुम लोगों के कहने पे। अम्मा हमारे ख्वाब कुछ और हैं और हालात कुछ और।
हमको तुम्हारे ख्वाब समझ में नहीं आते।
अरे ये तुम लोग का बात नहीं समझेगा।
अगर थोड़ा ख्याल करो, अभी उसको ठीक होने दो, फिर अपनी अम्मा को भेज देना इसके घर, शायद मना नहीं करेगा।
अरे अगर मना कर दिया तो?
अरे तो हम हैं ना उसको मनाने के लिए।
सच?
को
अम्मा वो बोल रहा था कि शाहिद से अच्छे ताल्लुकात बना लो, बंदा बुरा नहीं है वैसे वो। तुम एक बार उससे अच्छा सा बात करेगा ना तो तुम्हारा बात टालेगा नहीं वो।
तुम्हारा मतलब रिश्ते का बात?
हाँ और क्या,
अभी तुम बच्चा ही है, तुम क्या समझता है हम उससे एक दो दफा बात करेगा तो वो अपना डॉक्टर बहन तुम्हारा हवाले कर देगा। तौबा करो, तुम तो इतना तैयार हो रहे जैसे वो तुमको देखते ही पसंद कर लेगा।
अभी नहीं तो बाद में तो करेगा ना अम्मा।
अभी चुप करो, उधर जाकर उल्टा सीधा नहीं बोलना।
अरे अम्मा हम क्यों बोलेगा? अरे अम्मा आज हम सिर्फ अपना डॉक्टरनी को देखेगा, बोलना तुम खुद।
खामोश, बहुत बातें करना आ गया तुमको।
अम्मा वो बोल रहा था कि शाहिद से अच्छे ताल्लुकात बना लो, बंदा बुरा नहीं है वैसे वो। तुम एक बार उससे अच्छा सा बात करेगा ना तो तुम्हारा बात टालेगा नहीं वो।
तुम्हारा मतलब रिश्ते का बात?
हाँ और क्या।
अभी तुम बच्चा ही है, तुम क्या समझता है हम उससे एक दो दफा बात करेगा तो वो अपना डॉक्टर बहन तुम्हारा हवाले कर देगा।
अरे अम्मा उसका बहन डॉक्टर है तो हम क्या बीमार है?
सारा दिन गली में आवारा गर्दी करता है, घूमता फिरता रहता है, काम धंधा कोई नहीं करता है।
अरे अम्मा हम लोग का बाप का इतना प्रॉपर्टी है, हम काम क्यों करेगा?
आ, ऐसा ही लोगों को निकम्मा नकट्टू बोलता है।
देखेगा बाद में अम्मा।
अभी चलो निकलो, शक्ल गुम करो, बड़ा बातें कर।
डॉक्टर साहब ये कब तक ठीक हो जाएगा?
काफ़ी रिकवरी आ रही है इनमें, और अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द हम इनकी बैंडेज भी खोल देंगे इंशाअल्लाह।
इंशाल्लाह। आ जाए आ जाए डॉक्टर साहब, thank you. अरे नौशीन क्या हो गया? अरे तुमको हमने बोला भी था हम तुमको छोड़ आता है, जैसा पहले छोड़ता था, लेकिन तुमने मना कर दिया है। अब देखो तुम्हारा तबीयत कितना खराब है। अगर हम तुम्हारे साथ चल लेते तो क्या हो जाता? अरे हम शाहिद का पाँव पकड़ लेता, माफी मांग लेता उससे, लेकिन आज तुम तो ठीक होता। हमसे गलती हो गया, हमको तुमको जाने ही नहीं देना था अकेले।
बैठो बैठो बैठो। मैं अच्छी तरह से जानता हूँ तुम इसको पसंद करता है, मगर थोड़ा ख्याल करो। अभी उसको ठीक होने दो, फिर अपनी अम्मा को भेज देना इसके घर, शायद मना नहीं करेगा।
अरे अगर मना कर दिया तो?
अरे तो हम हैं ना उसको मनाने के लिए,
सच?
और नहीं तो क्या। बस हमको परेशानी ये है कि शाहिद का परसों से एग्जाम स्टार्ट है और उसको याद ही नहीं है शायद।
अरे अगर उसको याद दिला भी दिया तो वो कौन सा पेपर का तैयारी करेगा, यहीं पड़ा रहेगा वो।
अरे तुम पागल हो गया है क्या? हम लोग मिलके उसको फोर्स करेगा कि वो घर जाए, जाके अपनी एग्जाम की तैयारी करे। हम लोग हैं ना अपनी बहन को देखने के लिए, मतलब हमारी बहन को देखने के लिए। अब अगर हमारे होते हुए भी उसका एग्जाम मिस हो गया तो फिर लानत है ऐसी दोस्ती पे।
अरे सही बोल रहा है तो, शायद आता है तो हम बात करता हूं उससे।
करो उससे बात, हम अभी डॉक्टर से मिलके आता है।
दवाई का भी पूछ लेना डॉक्टर से।
डॉक्टर साहब इतना दिन हो गया है, नौशीन तो अभी तक कोमा में पड़ा है।
कोमे का मतलब यही है कि हम आपको टाइम फ्रेम नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। मुमकिन है अगले पाँच मिनट में होश आ जाए या।
ऐसा कैसा एक्सीडेंट हुआ है इसका कि ठीक होने में ही नहीं आ रहा।
काला सर पे चोट लगा है बहुत गहरा, इसीलिए शायद।
अल्लाह रहम करे, जवान बच्चा है।
अभी तो शादी भी नहीं हुआ उसका। माँ
अगर शादी हो गया होता तो।
अरे बड़ा बड़ा बोला है तुम, है समझ नहीं रहे। हम ये बोल रहा है कि वो उस लड़की से शादी करना चाहता है। हाँ, अभी तुम बोलो, तुमको वो लड़की पसंद है बहू के लिए कि नहीं?
शादी?
हाँ, डॉक्टर बन रहा है वो लड़की, बहुत पढ़ा लिखा है।
एक्सीडेंट हुआ कैसा? लियारी में तो लोग हजारों किस्म का बातें कर रहे, अभी किसी को क्या मालूम कि इस पर इतना बड़ा मुसीबत कैसे टूटा।
मुसीबत टूटा नहीं है काला, इसके पीछे किसी का हाथ है।
हम तो कहते हैं अल्लाह उसका बेड़ा गर्क करे जिसने ये जुल्म किया।
अरे हमको बताओ, हम उसका जान ले ले।
हम सोशल वर्क में एम फिल कर रहा है।
अरे वाह, जबरदस्त, कितने अच्छे इंसान हैं आप। आप लोगों में तो बहुत मोटिवेशन है।
हमारा काम है कि हम लोगों के लिए बहुत काम करें।
जैसे कि?
हमको लियारी में एन जी ओ बनाना है, अस्पताल बनाना है, वहाँ नौशीन बैठेगा, लोगों को फ़ायदा देगा।
तुमको पता है वो नादिर आया है।
नादिर यहाँ? अच्छा हाँ, वो उस लड़की को देखने आया होगा। कहीं वो लड़की कहीं हमारे साथ तो नहीं है? और पहले भी खबर की होगी शायद उसने उसके भाई को।
हाँ, अम्मा भी साथ था उसके, इसलिए हम खुल के बात नहीं कर सके, लेकिन उनको बातों बातों में बता दिया हूँ कि हमको सब पता है।
तुम ये बताओ स्कूल स्कूल कैसा चल रहा है?
बहुत अच्छा।
तुमको देख के हमारा भी दिल चाहता है कि हम भी पढ़ाने लग जाए तुम्हारे साथ।
क्या हमारी वजह से पढ़ाना चाहता है या तुम्हारा दिल करता है?
अरे दिल तो हमारा अपना है, लेकिन क्यों चाह रहा है ये तुमको भी पता है।
बस एक दफ़ा ही सरसरी सा कहा था मैंने कि मैं अपना घर बेच के आऊँगी जो पापा ने मेरे नाम किया है। आज बात हुई तो उसने पहला सवाल यही यही कह के घर बेच के पैसे ला रही हूँ।
ओहो, फिर तो अच्छा हुआ कि तुम वहाँ नहीं गया। अगर वहाँ चला जाता तो पता नहीं वहाँ क्या हालात होता।
कुछ भी नहीं है नामुमकिन, सबसे आगे निकलना है, अपना वक्त बदलना है। गम की मारा मारी है, कोशिश अपनी जारी है। चल जाए अपनी गाड़ी, LyariSayKeamari, LyariSayKeamari. यार में सब कुछ वारेंगे, इश्क में बाजी मारेंगे। चाहत की हर बात हसी, दोस्त नहीं तो कुछ भी नहीं। मंजिल तक तो जाना है, रास्ता बड़ा पुराना है। LyariSayKeamari, LyariSayKeamari, दुनिया से घबराना क्या, मेहनत से शर्माना क्या। अब मुड़ कर ना देखेंगे, जीतेंगे हम जीतेंगे। हर खतरे को भांप लिया, रास्ता हमने नाप लिया। मंजिल हमने है ताड़ी, LyariSayKeamari, LyariSayKeamari.